इतना आसान नींबू का अचार आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा। इसमें ना ही हम एक भी बूंद तेल का यूज़ करने वाले हैं, ना ही गैस जलाने वाले हैं, यानी नो कुकिंग है फ्रेंड्स। ना ही कोई मसाले भुनने वाले हैं, ना ही कोई मसाले पीसने वाले हैं। अगर पहली बार आप अचार बना रहे हैं तो देखते ही बना दीजिए, कोई भी यहाँ गड़बड़ नहीं होने वाली है। पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आज मैं ये रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए देर नहीं करते हैं, let's start. Hello friends and welcome back to my channel. आप सभी के रिक्वेस्ट पे लेके आई हूँ लेमन का खट्टा मीठा अचार बनाने की रेसिपी। तो यहाँ मैंने 250 ग्राम लेमन ले लिए हैं, जिसमें 9 लेमन आए हैं। दो के मैं अलग रख दूंगी, उसका मैं बाद में आपको बताऊंगी। तो यहाँ मैंने लेमन को अच्छी तरह से वॉश करके सुखा लिया है और उसके बाद आपको इसको कट करना है। लेमन लेने के टाइम पे एक दो बातों का आपको ध्यान रखना होगा जिससे आपका अचार ख़राब ना हो। सबसे पहले तो पतली छाल वाले ही लेमन लीजिएगा, वो कड़वे नहीं लगते। मोटी छाल वाले गलते भी नहीं हैं और कड़वा भी लगता है। इसके बाद दाग धब्बे वाले लेमन बिल्कुल भी नहीं लीजिएगा। अगर एक आध दो आ गया है तो उसको अलग से निकाल के रखिए, बाद में आपको बताऊंगी दो लेमन मैंने अलग क्यों निकाले हैं। लेमन के आप इस तरह से आठ हिस्से कर दे एक लेमन के, ये देखिए। तो यहाँ मैंने लेमन के सारे इस तरह से हिस्से कर लिए हैं। अब आपको जिसमें इसको बनाना है, जिसमें इसे स्टोर करना है, वही कांच की बोतल ले लीजिए। कांच की बोतल में ही इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ती है फ्रेंड्स, प्लास्टिक वगैरह बिल्कुल भी यूज़ नहीं करिएगा। तो लेमन ले लिया है, इसमें सारा लेमन इसमें डाल दूंगी। कांच की बोतल एकदम साफ और एकदम सूखी होनी चाहिए, इस बात का ज़रूर ध्यान दें। अब मैं इसमें डालूंगी फ्रेंड्स दो चम्मच के करीब नमक। जी हाँ फ्रेंड्स, दो चम्मच हम नमक डाल देंगे। और जो दो लेमन मैंने बचा के रखे थे उसका क्या, तो उसका मैंने जूस निकाल लिया है, उसे निचोड़ के उसका जूस निकाल दिया है और उसको इसमें डालूंगी। तो आप दो या तीन लेमन का जूस निकाल सकते हैं, डिपेंड्स कि लेमन में से कितना जूस निकला है। तो यहाँ लगभग टू टेबलस्पून के आसपास मैंने जूस डाला है। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो चम्मच से कर सकते हैं या इस तरह से उछाल के भी कर सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही आसान ये रेसिपी है। हम इसमें एक भी बूंद तेल का नहीं यूज़ करने वाले हैं, ना ही इसको कुकिंग करने वाले हैं। इजी है और आराम से आप बना लोगे। इसके ऊपर अब हम एक पतला सा कपड़ा रख देंगे और यहाँ मैं रबर बैंड का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो इसी कपड़े से इसे बांध सकते हैं, हैंकी वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें इस बोतल को रख लेना है धूप में। जी हाँ फ्रेंड्स, धूप यहाँ ज़रूरी है क्योंकि हम यहाँ कुकिंग नहीं करने वाले हैं। तो पाँच दिन के लिए एटलीस्ट आपको इसको धूप में रखना होगा और दिन में दो से तीन बार आपको इसको मिलाना होगा ताकि लेमन एकदम अच्छी तरह से गले। अगर हम चलाएंगे नहीं ना फ्रेंड्स तो फिर ऊपर के जो लेमन है वो ब्राउन हो जाएंगे। तो दो दिन बाद आपको बता देती हूँ, ये देखिए ये पूरे लेमन आधे हो चुके हैं, यानी लेमन गलना शुरू हो चुका है। इसलिए ऊपर नीचे करेंगे तो सारे लेमन एकदम परफेक्टली गलेंगे और कलर भी इसका मेंटेन रहेगा। आपको दबाते हुए इस तरह से रखना है। ये देखिए, पहले जब मैंने भरा था तो लेमन पूरा बॉटल भर के था, अब ये आधे हो गए हैं। तो अब हम इसे और दिन के लिए रखेंगे, यानी जैसे मैंने कहा पाँच दिन के बाद आपसे मिलती हूँ। तो पाँच दिन हो चुके हैं और लेमन देखिए अच्छी तरह से गले हैं कि नहीं, ये चेक कर लेते हैं फ्रेंड्स। अच्छी धूप में रखा है मैंने और रात को आपको इसको घर के अंदर ले लेना है फ्रेंड्स, ओस भी नहीं पड़नी चाहिए इस पर। ये देखिए एकदम सॉफ्ट हो चुका है लेमन, ये देख सकते हैं आप। और उसका छिलके का कलर देखिए और इसका जूस देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। तो इसी तरीके का जब तक ना हो तब तक आपको इसको धूप में रखना पड़ेगा। तो चलिए अब कुछ मसाले ऐड करते हैं। सिंपल है, कोई मसाले को भूनना नहीं है, हम डायरेक्टली इसे डालेंगे। तो एक चौथाई चम्मच हमने ले लिया है कलौंजी, एक चौथाई चम्मच ही हम डालेंगे मेथी दाना, एक चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे सौंफ जो हम मुखवास वगैरह में यूज़ करते हैं, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा हींग डालेंगे, चुटकी भर बस आपको हींग डालना है। ये ऑप्शनल है वैसे, स्किप भी कर सकते हैं आप, बट टेस्ट अच्छा लगता है। आधा चम्मच काला नमक डालेंगे और दो चम्मच मैं यहाँ रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। मैं यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है ताकि इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आए। नमक डाल दे अब आपके स्वाद के अनुसार। मैंने एक चम्मच के करीब यहाँ नमक डाला है और एक कप इसमें अब मैं चीनी डालूंगी। तो एक कप डालें या आप 10 से 12 टेबलस्पून चीनी डालें, डिपेंड्स चीनी आपको कितना मीठा पसंद है उसके हिसाब से आप चीनी को ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी चम्मच के हेल्प से। ये देखिए एकदम बढ़िया इजी, कोई मसाले भुनने की टेंशन नहीं है। गैस तो हमने जलाया ही नहीं फ्रेंड्स, इतना टेस्टी अचार बनके मिलेगा ना, क्या बताऊं मैं। बस आपको इसको धूप में रखना है, लेना है अंदर, इतना काम आपको करना है एकदम ट्रेडिशनल तरीके से, बट आसान तरीका भी है फ्रेंड्स ये अचार बनाने का। अच्छी तरह से ये मिक्स हो गया है, देख सकते हैं क्या बढ़िया कलर आया है कश्मीरी लाल मिर्च के वजह से। अब इसको इस तरह से दबा दूंगी। अब हमें वेट करना है, अब हमें और कुछ भी नहीं करना है, बस वेट करना है। बहुत ही सिंपल मसाले इसमें ऐड किए हैं जो हमारे घर पे ऑलमोस्ट होते ही होते हैं, वही मसाले मैंने इसमें ऐड किए हैं, बट कलौंजी ज़रूर डालेगा, एक बहुत ही अच्छा बाइट आता है। इसके ऊपर फिर से कपड़ा लगा देंगे और इस तरह से मैं इसे रबर बैंड से बंद कर लूँगी। अब आपको इसको आठ दिन के लिए सनलाइट में रखना है, यानी धूप दिखानी है आठ दिन के लिए, और दिन में दो बार तो एटलीस्ट इसको मिला दीजिएगा ताकि अच्छी तरह से ये अचार बन जाए और रात को आपको अंदर ले लेना है। ये देखिए इस तरह से आप धूप में रखें। ये देखिए आपको बता रही हूँ दो दिन बाद ये कितना गाढ़ा होने लग गया है। तो मैं बस इसको एक बार मिला रही हूँ और फिर से कवर करके इसे रख दूँगी धूप में। तो जहाँ अच्छी खासी धूप आ रही हो ना वहीं रखिएगा, क्योंकि हम इसे कुक नहीं करने वाले हैं तो शुगर मेल्ट होके चाशनी बन जाएगी फ्रेंड्स, इस तरह से। ये देखिए तो अब आठ दिन इसी तरह से करना है, रात को बस आपको अंदर ले लेना है। आठ दिन हो चुके हैं, चलिए देख लेते हैं अचार बना कि नहीं।
ये देखिए क्या बढ़िया दिख रहा है, रंगत तो बहुत अच्छी है। ये देखिए एकदम बढ़िया, लेमन भी एकदम अच्छी तरह से गल गए हैं। और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी सिरप की, ये देखिए एकदम गाढ़ा हो चुका है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि अचार परफेक्टली बना है कि नहीं, तो उसके लिए एक टेस्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप ये ले लें इसका जो सिरप है और इस तरह से आप चेक करें। ये देखिए एक तार की कंसिस्टेंसी आपको मिलेगी। ये देखिए एक तार बन रहा है, इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए धूप में पकते पकते ही एक तार बन रहा है, यानी ये परफेक्टली डन है। अचार लंबे समय तक स्टोर करने के लिए दो तीन बातों का हमेशा ध्यान रखें। ये नहीं कोई भी अचार अगर जब भी आप बनाते हो कांच की बोतल में ही इसे बनाएं और वो बोतल एयर टाइट भी होनी चाहिए। और जब भी आप अचार निकालें सूखी चम्मच से ही निकालें, बिल्कुल भी गीली चम्मच इसमें ऐड ना करें और सूखे हाथ से ही आप इसको इस तरह से बंद करें और ऐसी जगह पर रखें जहाँ धूप वगैरह ना आती हो। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको नींबू का खट्टा मीठा ये अचार? सच बताना, मुंह में पानी आया कि नहीं? लग रहा है ना एकदम टेम्पटिंग। ज़रूर बनाइए। अगर आप पहली बार बना रहे हैं अचार तब भी आपको मैंने सारे टिप्स समझा दिए, एकदम आसान ये रेसिपी है, आप आराम से इसे बना लोगे। बनाते हो तो वापस आके फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.